गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू मम्मास फूट कॉर्णर फ्रेंड्स आज हम बनाना सीखेंगे एक्दम निव स्टाइल से और एक्दम सरल स्टाइल से मक्का की रोटी जी हां फ्रेंड्स इससे पहले आपने ऐसे रेसिपी शायदी कभी देखी होगी जो कि इतनी सि अपने सवात के हसाब से कम या ज्यादा कर सकते हैं जा फ्रेंड्स यहां बहुत हीक्ते यहां सबूछ चुमक का लेया रहे हैं तो यहां पर में एक टीश्म काम how to और इसे हम हलका सा मिक्स कर लेंगे नमक को और अब नॉर्मल टेंपरेचर पर रखा हुआ जो है मैं यहाँ पर पानी ले रही हूँ यहाँ पर मैंने जिस कप से आटा हमारा डेड़ कप नाब के लिया था उसी कप से में एक कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है और अब एक करीब दो कप से थोड़ा सा ज्यादा यहने सवा दो कप से थोड़ा सा कम पानी डिलेगा मेरे इसमें आटे में और एकदम बढ़िया हमें इसका बीना गुठली वाला स्मूथ बैटर जैसे हम केक का बनाते हैं उस तरह से बनाना है बढ़िया फेटते हुए इसको करके यह दो कप पानी मेरा डल चुका है और अब यह मैंने पाव कप पानी ओर लिया है तो इसमें से आधा मेरा डलेगा पानी और एकदम बढ़िया हमारा बैटर बनके रेडी हो जाएगा और यह मैं एक छोटा चमच ऑईल इसमें मिक्स कर रही हूं आटे में इसे भी बढ़िया हम मिक्स कर देंगे और यह हमारा जो सवा दो कप पानी था उसमें से हमने थोड़ा सा बच गया है हमारा और पूरा पानी हमने डाल लिया है हमारा बेटर बिल्कुल रेडी है अब अब हम यहां पे मैंने एक नॉन स्टिक पेन लिया है और उसको हमने गर्म कर लिया है और स्टिंग स्पून होता है वो दो चम्मच भरके मैंने इस पर डाल दिया है अच्छे से और हलका हलका से इसे फेला दिया है सब दूर इसे बहुत ज्यादा नहीं फेलाना है नहीं तो यह पलटने में तूट सकता है अब एक से दो मिनिट तक इसे मिडियम फ्लेम पर हमने देंगे फिर पीच में से भी इसे हलके हाथ से पलट देंगे ध्यान से थोड़ा सा और यह पलटने के बाद भी इसे हम मेडियम से लो प्रेम पर करीब अच्छे से 2-3 मिनट के लिए रोटी को बढ़िया सेकेंगे जिससे की दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिख जाए यह हमारी डांसिंग वाली रोटी बिलकुल रेडी है अच्छे से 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 एक लिए दूसरी साइड से भी और यह बढ़िया हमारी रोटी रेडी हो गई है बनके गर्मा गरम यह देखिए कितनी पत्री बनी है हमारी रोटी और अब इस मेथरण से आप आसानी से हर कोई अब रोट बना सकता है मक्का की बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आएगी इसके लिए नहीं आपको आटा गुंधनी की जरूरते नहीं पॉलिथीन की नहीं चकला बेलन की बस बटाबट से बैटर रेडी कीजिए और गर्मा गरम जब खाना हो तब रोटी बिल्कुल बढ़िया टेस्ट में दिक्कत आ सकती है इसलिए मैंने यहां पर मीडियम साइज की सारी रोटिया बनाकर रेडी कर ली है यह देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी यह आपको बिल्कुल इसका टेस्ट बहुत ज्यादा पसंद आएगा नॉर्मल मक्का की रोटी से जो नहीं खाते होंगे उन्हें इसका टेस्ट काफी पसंद आ रहा है मेने घर पे मैंने ट्राइगी थी तो आपके यहां भी आपको और सभी को बहुत पसंद आएगी रोटी और फ्रेंड्स आप इसी तरह से मुझे मोटिवेट करती रहिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और लाइक और श स्वास्त रहिए खुश रहिए और देखते रहिए मामा स्वूट कॉर्णर थेंक यू